जैसे जैसे लोकसभा इलेक्शन की तारीख नजदीक आ रही है, सियासी फिजा में सियासी जंग भी तेजी पकड़ रही है। नए साल के पहले हफ्ते में ही मुल्क की दो रियासत के सीएम पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को मरकजी एजेंसी ईडी समन पर समन भेज रही है। ईडी ने केजरीवाल को दिल्ली में नई आबकारी पॉलिसी करप्शन मामले में समन भेजा है। वहीं सोरेन को मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में ईडी सात बार समन भेज चुकी है। दोनों सीएम अभी तक मरकजी एजेंसी के सामने पेश नहीं हुए हैं। दोनों ही पार्टी इल्जाम लगा रही है कि मरकज की नरेंद्र मोदी हुकूमत उन्हें गिरफ्तार करने की साजिश कर रही है। चूंकि मौसम इलेक्शन का है तो सभी पार्टी एक दूसरे पर हमला बोल रही है। सियासी पार्टियां ईडी के समन में सियासी नफा नुकसान ढूंढ रही हैं। करप्शन के खिलाफ भी आम आदमी पार्टी की तश्कील करने वाले केजरीवाल अपनी सियासी जिंदगी के एक मुश्किल दौर से गुजर रही हैं। बीजेपी दिल्ली के सीएम पर करप्शन का इल्जाम लगा रही है। ईडी ने केजरीवाल को अपने पास पेश होने के लिए तीन बार समन भेज दिया है। आप और केजरीवाल इसे मरकजी हुकूमत की साजिश बता रही है। आपने कहा है कि केजरीवाल को इंतखाबी तशहीर से रोकने के लिए साजिश रची जा रही है। उधर बीजेपी केजरीवाल पर करप्शन को लेकर हमला बोल रही है। दिल्ली आबकारी करप्शन मामले में ही रियासत के साबिक डिप्यूटी सीएम मनीष सिसोदिया और पार्टी के राज्यसभा एमपी संजय सिंह इस वक्त जेल में हैं। अब आपको ये डर है कि ईडी केजरीवाल को भी गिरफ्तार कर सकती है। केजरीवाल की पार्टी कह रही है कि सीएम ईडी की जांच में ताउन को तैयार है, लेकिन उनको भेजा गया समन पूरी तरह से गैर कानूनी है। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन को भी ईडी अब तक सात बार समन भेज चुकी है। सातवें समन भेजते हुए ईडी ने उन्हें हर हाल में पेश होने को कहा है। अभी तक ईडी के समन से बचते फिर रहे जेएमएम लीडर इस बार घिर गए हैं। कयास है कि सोरेन को मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तारी का डर है और इसी वजह से वो अपनी जगह बीवी kalpana soren को सीएम बनाने का दाव खेल सकते हैं। बीजेपी लीडर भी रियासत में ऐसा दावा कर रही हैं। कहा जा रहा है कि सोरेन ने बीवी को सीएम बनाने के लिए दाव चल भी दिया है। रियासत के गांडी असेंबली सीट से पार्टी के एमएलए सरफराज अहमद ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। ये सीट जेएमएम के लिए काफी मुफीद मानी जाती है। अगर मनी लॉन्ड्रिंग केस में हेमंत की गिरफ्तारी होती है तो वो अपनी बीवी के लिए सीएम ओहदे की फील्डिंग पूरी तरह से कर चुके हैं। अगर ईडी इंडिया इत्तेहाद में शामिल आप और जेएमएम के इन दो लीडर को गिरफ्तार करती है तो फिर इलेक्शन में अपोजिशन खेमे को तगड़ा झटका लग सकता है। इलेक्शन से कबल अभी इंडिया इत्तेहाद में सीटों के बंटवारे को लेकर तस्वीर साफ नहीं है। अगर ईडी के शिकंजे में दोनों सीएम फंसते हैं तो अपोजिशन इत्तेहाद यकीनी तौर पर बैकफुट पर आ जाएगी। बीजेपी इसका 2024 के इलेक्शन में सियासी फायदा लेने से नहीं चूकेगी। Bureau report, Salaam TV.